आइए बच्चों, हम अपना पाठ दो शुरू करते हैं, जिसका नाम है मछली और मेंढक। किसी तालाब में एक मछली रहती थी। मछली तो पानी में रहती है ना बच्चों? तो मछली कहाँ रहती थी? तालाब में। गोल मटोल सुंदर मछली। वह मछली कैसी थी? गोल मटोल और सुंदर। हर समय पानी में खेलती। मछली पानी में रहती थी तो कहाँ खेलती थी वो? पानी में। इधर से उधर तैरती रहती। मछली इधर से उधर पानी में तैरती रहती थी। उसी तालाब के किनारे एक मेंढक भी रहता था। उस तालाब के किनारे कौन रहता था? एक मेंढक। वह हर समय उछलता कूदता रहता। मेंढक का काम क्या होता है? उछलना कूदना। कभी पानी में तो कभी पानी के बाहर। मेंढक तो धरती और पानी दोनों में रह सकता है, तो मेंढक कभी पानी में चला जाता है और कभी पानी के बाहर आ जाता था। मेंढक का जब मन होता वह तालाब में आ जाता और मछली के साथ खेलता। मेंढक तो दोनों जगह रहता है, मैंने आपको बताया अभी। तो मेंढक का जब मन करता वो पानी में चला जाता और मछली के साथ खेलने लग जाता। कभी मन होता तो वह ज़मीन पर इधर उधर छलांगे लगाता। क्या करता है जब मेंढक का मन करता ज़मीन पे आने का, तो ज़मीन पे आके इधर उधर कूदता। छलांगे लगाना मतलब कूदना। और फिर तालाब में तैरती मछली से बातें करने लगता। बाहर आके क्या करता था बच्चों मेंढक? मछली जो पानी में तैर रही थी उससे बातें करता था। इस तरह दोनों अच्छे मित्र बन गए। मछली और मेंढक क्या बन गए दोनों? अच्छे मित्र। ये देखिए बच्चों पिक्चर में, ये मेंढक कहाँ पे है? जमीन पर है बाहर, और मछली कहाँ है? पानी में। और ये दोनों क्या कर रहे हैं? ये दोनों बातें कर रहे हैं। समझ आया बच्चों आपको? मेंढक जमीन और पानी दोनों में जा सकता है, लेकिन मछली जमीन पर नहीं आ सकती। तो बच्चों इसमें आपको कुछ शब्द अंडरलाइन करने हैं, जैसे तालाब, गोल मटोल, सुंदर, तैरती, मेंढक, उछलता कूदता, छलांगे, मित्र। इन इस पैराग्राफ को आपको बार बार रीडिंग करनी है और इनकी मात्राओं को पढ़ते हुए ध्यान से देखना है। चलिए अब हम अगले पेज पर आते हैं। एक दिन मछली ने मेंढक से कहा, तुम्हें ज़मीन पर उछलते और छलांग लगाते देखकर अच्छा लगता है।
क्या कहा मछली ने मेंढक को? मछली ने मेंढक को कहा, मेंढक तो बाहर उछलता कूदता था। तो मछली ने मेंढक को मेंढक को बोला कि जब तुम बाहर उछलते कूदते हो तो मुझे ऐसा देखकर अच्छा लगता है। मन करता है कि मैं भी तुम्हारी तरह ज़मीन पर उछलूं कूदूं। क्या मन करता है बच्चों मछली का कि वह भी मेंढक की तरह ज़मीन पर उछले कूदे। सारा दिन पानी में तैरते तैरते ऊब जाती हूँ। क्या होता है बच्चों, मछली तो पूरे दिन पानी में रहती है तो वो सारा दिन पानी में तैरते तैरते ऊब जाती है, थक जाती है, उसका मन भर जाता है तैरते तैरते। ऊब जाना मतलब मन भर जाना। मेंढक ने समझाया, तुम पानी के बिना नहीं रह पाओगी। क्या समझाया बच्चों मेंढक ने मछली को कि मछली पानी के बिना नहीं रह पाएगी, क्योंकि मछली तो कहाँ रहती है, पानी में रहती है ना। मेंढक तो पानी और ज़मीन दोनों में रह सकता है। मैं तो जल और थल दोनों में रह सकता हूँ। जल मतलब पानी और थल मतलब ज़मीन। मेंढक कहाँ रह सकता है बच्चों? ज़मीन और पानी दोनों में। तुम भूल कर भी ज़मीन पर आने की मत सोचना। क्या समझाया मेंढक ने मछली को कि तुम भूल कर भी ज़मीन पर आने की मत सोचना, क्योंकि मछली ज़मीन पर नहीं रह सकती। मछली नहीं मानी। मछली ने मेंढक की बात नहीं मानी। वह सोचने लगी, मेंढक झूठ बोल रहा है। क्या सोचा बच्चों मछली ने? मछली ने सोचा कि मेंढक झूठ बोल रहा है कि मछली ज़मीन पर नहीं रह सकेगी। उसमें और मुझमें कोई अंतर नहीं है। किसने सोचा बच्चों उसमें और मुझमें कोई अंतर नहीं है? यह मछली ने सोचा। अंतर मतलब फर्क, डिफरेंस। भला मैं ज़मीन पर क्यों नहीं रह सकती? मछली ने सोचा कि मैं ज़मीन पर क्यों नहीं रह सकती। बस फिर क्या था, उसने एक लंबी छलांग लगाई और पानी से बाहर आ गई। क्या किया बच्चों मछली ने? उसने पहले सोचा कि मेंढक झूठ बोल रहा है। उसने सोचा कि मेंढक और मछली में तो कोई फर्क नहीं है। तो उसने यह सोचते हुए एक लंबी छलांग लगाई और वह पानी से बाहर ज़मीन पर आ गई। थोड़ी ही देर में उसे सांस लेने में कठिनाई होने लगी। क्या हुआ बच्चों मछली को? मछली को सांस लेने में कठिनाई मतलब मुश्किल होने लगी, उसको सांस आने में बहुत परेशानी होने लगी, उसका दम घुटने लगा। दम घुटना मतलब सांस लेने में परेशानी होना, अंदर ही अंदर घुटन होना। वह तड़पने लगी। तड़पना मतलब है परेशान होने लगी, उसको सांस नहीं आ रही थी। तभी मेंढक की नज़र उस पर पड़ी। किस पर पड़ी मेंढक की नज़र? मछली पर। नज़र मतलब मेंढक ने उसको देखा। उसने किसी तरह मछली को वापस उसने किसी तरह मछली को वापस पानी में धकेला। पानी में धकेलना मतलब उसने पानी में धक्का दिया मछली को।
पानी में पहुँचते ही मछली सांस लेने लगी, क्योंकि मछली कहाँ रहती है बच्चों? पानी में। तो मछली को कहाँ पहुँचते ही सांस आई? पानी में पहुँचते ही। उसकी जान में जान आई। उसकी जान में जान आना मतलब क्या हुआ? उसकी मृत्यु होते होते बचना, वह मरते मरते बची। अगर मेंढक उसे पानी में नहीं धकेलता तो उसकी साँसें रुक रही थी ना, घुटन हो रही थी, उसे वह मर जाती। वह अच्छी तरह से समझ गई थी कि सब प्राणी अलग होते हैं। मतलब सब प्राणी अलग होते हैं मतलब सब मनुष्य, जानवर सब क्या होते हैं बच्चों? अलग होते हैं। जैसे हम लोग पानी में नहीं रह सकते ना ज़्यादा देर, और मेंढक पानी और ज़मीन दोनों पे रह सकता है, और मछली सिर्फ़ पानी में रह सकती है। तो इस तरह से सभी प्राणी क्या होते हैं बच्चों? अलग होते हैं। मछली के लिए तो पानी ही सब कुछ है। मछली के लिए पानी सब कुछ क्यों है? क्योंकि मछली बिना पानी के सांस नहीं ले सकती। वह पानी के बिना जीवित नहीं रह पाएगी। जीवित मतलब पानी के बिना वह जीवित नहीं रह पाएगी। जीवित ना रहना मतलब मर जाना। पानी के बिना वह ज़िंदा नहीं रह पाएगी। तभी तो कहते हैं, मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है। हाथ लगाओगे डर जाएगी, बाहर निकालोगे मर जाएगी। तो मछली कहाँ की रानी है बच्चों? जल की रानी। और उसका जीवन क्या है? पानी। पानी के बिना मछली नहीं रह सकती। अगर हम मछली को हाथ लगाएँगे तो क्या होगा? मछली हमसे डर जाएगी। अगर उसको हम पानी से बाहर निकालेंगे तो वह मर जाएगी। मछली का पानी से बाहर निकलते सांस कम आने लगी थी ना, दम घुटने लगा था ना उसका। चले बच्चों, अब हम इसमें कुछ वर्ड्स को अंडरलाइन कर लेते हैं। उछलूं कूदूं। उछलूं में ऊ की मात्रा भी है और चंद्र बिंदी भी है, आपको ध्यान देना है ये। ऊब ऊब जाना मतलब मन भर जाना। अंतर अंतर मतलब फ़र्क, डिफरेंस। कठिनाई, मुश्किल होना, परेशानी होना। दम घुटना, सांस ना आना। जान में जान आना, जान बच जाना। प्राणी क्या होता है बच्चों? जिसमें जीवन हो, जीवित, ज़िंदा। चलिए बच्चों, हम इसके शब्द अर्थ देखते हैं। शब्द अर्थ मतलब शब्दों के अर्थ। मित्र, दोस्त, फ्रेंड को बोलते हैं। अंतर, फ़र्क और भिन्नता। कठिनाई, तकलीफ़ या परेशानी। जीवित, जिसमें जीवन हो मतलब जो ज़िंदा हो। अब इसमें एक मुहावरा भी आया है, दम घुटना। सांस लेने में मुश्किल होना मतलब सांस लेने में कठिनाई होना, दिक्कतें आना। जान में जान आना, मृत्यु होते होते बचना। जैसे मछली की जान में जान आई थी ना, जब वो पानी के अंदर मेंढक ने उसको वापस धकेला था। चलिए हम कुछ ओरल क्वेश्चंस करते हैं।
बच्चों, मछली कहाँ रहती थी? बताओ भी आपने पाठ पढ़ा ना? कहाँ रहती थी मछली? मछली तालाब में रहती थी। कहाँ रहती थी मछली? तालाब में। मछली ने मेंढक से क्या कहा? क्या कहा था बच्चों मछली ने मेंढक से? मछली ने मेंढक से कहा, बच्चों, तुम्हें ज़मीन पर उछलते और छलांग लगाते देखकर अच्छा लगता है। मन करता है कि मैं भी तुम्हारी तरह ज़मीन पर उछलूं कूदूं। सारा दिन पानी में रह तैरते तैरते मैं तो ऊब जाती हूँ। ऐसा ही कहा था ना बच्चों मछली ने मेंढक से। मेंढक जल के साथ साथ और कहाँ रह सकते हैं? मैम ने बताया था ना आपको कहाँ रह सकते हैं मेंढक जल के साथ साथ। मेंढक तो जल और थल दोनों पे रह सकते हैं। जल मतलब पानी और थल मतलब ज़मीन। तो मेंढक मेंढक जल और थल, पानी और ज़मीन दोनों पर रह सकते हैं। मछली कौन सी बात अच्छी तरह समझ गई? बताओ बच्चों। मछली अच्छी तरह समझ गई थी कि वह पानी के बिना जीवित नहीं रह पाएगी, क्योंकि जब वह पानी से बाहर आई थी तो उसका दम घुटने लगा था ना तो उसको समझ में आ गया कि वह पानी में रह रह सकती है, वह ज़मीन पर नहीं रह सकती। आपको कैसा लगा बच्चों ये पाठ? अच्छा था ना? तो इसी तरह आप भी समझ गए होंगे ना कि हर प्राणी अलग अलग है, सभी प्राणी भिन्न हैं। जिस तरह से जो बच्चे कुछ काम नहीं कर सकते और टीचर कर सकती है, कुछ काम आपके पेरेंट्स कर सकते हैं, आप नहीं कर सकते। कुछ जानवर पानी में रहते हैं, कुछ हवा में उड़ते हैं। अब पक्षी आस, आसमान में उड़ते हैं, मछली तो नहीं उड़ सकती ना बच्चों? आप उड़ सकते हो क्या आसमान में? नहीं। तो इसी तरह आप और आप और पक्षी क्या हुए? भिन्न हुए, अलग हुए। इसी तरह मछली और मेंढक क्या थे? अलग थे। अब आप इस चैप्टर को दोबारा पढ़ेंगे, इसकी रीडिंग करेंगे और इस चैप्टर को ध्यान से पढ़ के अपने पेरेंट्स को सुनाएंगे।